दिले सिर्द इंडिया गेट पर निता जी की घृणाईट से बनी भ氣 मूर्ती स्थापिक की जाएगी लेकिन उसका निर्मान अभी पूरा नहीं हुआ है इसलिए जब तक Greenite से बनी प्रतीमा पूरी तरह से नहीं बन जाती तब तक निताजी सुभाश चंदर बोज की प्रतीमा का होलोग्राम उस स्थान पर लगाया चाएगा सुभाज चदर बोज की प्रतिमा उस छत्री में लगे गिये जहां पहले जॉर्ज पंचम की मूर्ती लगाई गई थी। जॉर्ज पंचम की प्रतिमा को 1968 में हटा दिया गया था तब से ये छत्री खाली पड़ी हुई है। तो प्रोजेक्टर की तरह काम करता है होलोग्राम जब तक मूर्ती नहीं स्थापित की जाती जब तक ये होलोग्राम ही रहेगा और किसी भी चीज को 3D आकार दिया जा सकता है। तो कई बार किसी भी चीज के असली होने का भी भ्रम होता है और होलोग्राम को स्टाटिक किर्णों के जरीए पेश किया जाता है। होलोग्राम तक्नीक से बनी नेताज़ी की प्रतिमा का एक आकार होगा और नेताज़ी की प्रतिमा को सिर्फ देखा जा सकता है उसे चुआ या महसूस नहीं किया जा सकता एक तरह के डिजिटल तकनीक से यह hologram बनकर तयार होगा और तस्फीरों में भी आप देख सकते हैं खुछ इसी तरह से यह hologram दिखाई देगा और जब मूर्ती बनकर तयार हो जाएगी उसके बाद में मूर्ती के स्थापना की जाएगी तो आज शाम 6 बजे ये कारिक्रम का आयजन होगा करें जनतंत्र टीवी एड प्रेस दा बेल आइकन नेवर मिस एनी अपडेट डाउनलोड कीचे ज्वनातंत्र टीवी अप को जो कि अवेलेबल है गूगल प्ले और अप स्टोर पर अधिक जानकारी के लिए अभी डाउनलोड करें